तीन हजार वर्षों में वागभट के बात को किसी ने अभी तक नहीं रखा और इतने वैदेराज हमारे इस देश में रहे उन्होंने भी हम तक ये बात नहीं पहुंचाई ये एक बहुती उल्जन पैदा करने वाली बात मेरे मन में आई अब मुझे लग रहा है कि जहां कहीं भी वागभट जी रहे होंगे उनका मन बड़ा दुखी हुआ होगा और वो राजी भाई के शरीर में प्रविष्ट कर गए और आज 21 सदी के वागभट के रूप में हमारे सामने मौजूद हैं मैं आप सबसे आगरा करूंगे तालियों की गड़गराट से उनका स्वागत क परम पूजने साध्वी जी को साधर वंदन महर्शी भागभट जी के सूत्रों पर जो पिछले चार दिनों से चर्चा हो रही है उन सूत्रों में आज मैं आपसे चिकित्सा विशे की बात शुरू करूंगा मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि महर्शी भागभट कहते हैं कि जिन्दगी में 85 प्रतिशत बीमारियों को हर व्यक्ती स्वयम ठीक कर सकता है तो अब तक जो मैं बात कर रहा था कल तक वो 85 प्रतिशत वाला हिस्सा था इस मैंसे आपको कोई भी बात ऐसी नहीं लगी होगी जो किसी विशेशगी की मदद से करनी पड़े अब तक मैंने जितना भी आपको बताया है वो सब इतनी सरल और सहज बाते हैं जो आप स्वयम कर सकते हैं आज मैं आपको 15 प्रतिशत वाले हिस्से की बात करूँगा जो बचा हुआ पंदर प्रतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विशेशगी की जरूरत है वो वाली बात आप से शुरू करूँगा लेकिन आज आप महसूस करेंगे व्याख्यान खतम होने के बाद कि अरे ये पंदर प्रतिशत भी हम कर सकते हैं बागवट जी की यही खूबी है वो ये मानते हैं कि दुनिया का हर व्यक्ति विशेशग्य हो सकता है और वो ये भी एक जगह लिखते हैं कि मैं अखेला बागवट नहीं मेरे बाद और भी हो सकते हैं वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति भी अपने शरीर का सूक्ष्म अबलोकन कर सके अब्जर्वेशन सूक्ष्म माइक्रो लेवल पे वो सभी विशेशग्य हो सकते हैं तो विशेशग्य चिकित्सा के इस तर पर आज मैं उनका एक अध्याय आपके सामने लेता हूँ ऐसे उन्होंने लगबग 40 से ज़्यादा अध्याय लिखे हैं उसमें से एक मैं शुरू करता हूँ बागवटी जी ये कहते हैं कि जब विशेशग्य चिकित्सा की बात आए गंभीर रोग जैसे कैंसर है, डाइबिटीज है, अर्थराइटिस है तो इसमें वो कहते हैं कि भगवान ने प्रकरती ने ऐसी विवस्था बनाई है कि विशेश गंभीर रोगों की चिकित्सा भी आप बहुत आसानी से सहचता से कर सके उसमें से उन्होंने एक यगे लिखा है कि इस पूरे भ्रह्मांड में, पूरी प्रकरती में ऐसी कई चीज़े हैं जो एक साथ वात पित और कफ तीनों को ठीक करने की शक्ति रखती है एक साथ बहुत कम चीज़ें ऐसी हैं प्रकरती में जो वात, पित, कफ तीनों को एक साथ ठीक रखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वात को अच्छा रखेंगे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पित को अच्छा रखेंगे कुछ चीजें ऐसी हैं जो कफ को अच्छा रखेंगे वाद को अच्छा रखने वाली सबसे अच्छी चीज जो आपके घर में है वो है तेल तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तो सबसे अच्छी चीज वो बोलते हैं कि तेल है, जो वात को हमेशा सम भाव में रखता है, समानता में रखता है, वात को बढ़ने नहीं देता। लेकिन उन्होंने एक शब्द पर जोर दिया है कि तेल का माने शुद्ध तेल, अब ये शुद्ध तेल उन्होंने लिखा साड़े तीन हजार साल पहले, आज के विशलेशन में अगर हम ध्यान दे तो शुद्ध तेल का माने तेल की घानी से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, बिना कुछ मिलाए हुए सीधा सीधा तेल, कोई भी मशीन से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, उसमें कुछ नहीं मिलाया, मतलब नॉन रिफाइंड तेल, अगर आप तेल खा रहे हैं, तो बागवट जी का निवेदन है, कि आप तेल शुद्ध खाईए, मानि, रिफाइंड तेल मत खाईए, डबल रिफाइंड तेल मत खाईए, अब आप कहेंगे, जी क्यों नहीं खाएं, डॉप्टर तो यहीं बोलते हैं, कि रिफाइंड खाओ, डबल रिफाइंड खाओ, तो आपको षिरदय गात नहीं आएगा, वगेरा वगेरा ये जो refine तेल हैं मैंने इनको देखा है कैसे refine किया जाता है आप भी देख लें कभी मौका मिले तो बहुत अच्छा होगा किसी भी तेल को refine करने में 6-7 chemical इस्तेमाल होते हैं और double refine करने में 12-13 chemical इस्तेमाल होते हैं वो सब केमिकल मनुष्य के द्वारा बनाए गए हैं प्रयोक शाला में. भगवान का बनाया हुआ एक भी केमिकल तेल को रिफाइंड नहीं कर सकता। भगवान का बनाया हुमा ने प्रकर्ती का दिया हुआ जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं और्गैनिक। और्गेनिक एक भी केमिकल नहीं है जो तेल को साफ कर सके एक भी केमिकल दुनिया में नहीं जितने भी केमिकल तेल को साफ करने के लिए उप्योग किये जाते हैं वो सब इन और्गेनिक हैं और इन और्गेनिक केमिकल ही दुनिया में जहर बनाते हैं और उनका combination जहर की तरफ ही लेके जाता है आज की दुनिया में modernism के नाम पर आधुनिक्ता के नाम पर जितने inorganic chemicals जगे जगे इस्तेमाल हो रहे हैं वो सब आपको धीरे धीरे उस तरफ ले जा रहे हैं जहां आप जहर अपने ही शरीर में पैदा कर दें इसलिए refined तेल, double refined तेल, गलती से भी मत खाईए बागवट्टी जी कहते हैं कि जिंदगी भर वात को ठीक रखना है जिंदगी भर तो वात को ठीक रखने के लिए सबसे सरल चिकितसा वो बोलते है वो तेल का ही है वो कहते हैं शुद्ध तेल खाईए शुद्ध तेल माने घानी से निकाला हुआ तेल अब आपके मन में दो प्रश्ण आएंगे तुरंट कि शुद्ध तेल में तो बास बहुत आती है हाँ, सीधा प्रश्ण दूसरा प्रश्ण आएगा जी, शुद्ध तेल बहुत चिप-चिपा होता है गाड़ा होता है, चिप-चिपा होता है और बास अलग से आती है हम लोगों ने जब शुद्ध तेल पर भारत देश के कुछ वैग्यानिकों की मदद से काम किया एक तरह से कहें, रिसर्च किया तो पता चला कि तेल का जो चिप-चिपापन है वो उसका सबसे महत्वण घटक है तेल में बहुत कुछ होता है जैसे मैंने आपको पहले दिन बता है न मिट्टी में माइक्रो न्यूट्रियंट्स है, कैल्शियम है, आईरन है, सिलिकोन है, कोबर्ट है ऐसे तेल में भी है हर चीज में है तो तेल का जो सबसे महत्वण हिस्सा है वो उसका चिप-चिपापन ही है और जैसे ही तेल में से ये चिप-चिपापन निकाला तो पता चला वो तेल ही नहीं बचा तेल जिस चीज के लिए खाया जाता है वो बचा ही नहीं वो हिस्सा ही गायव हो गया फिर हमने देखा कि तेल में जो बास आ रही है बास वो उसका प्रोटीन कंटेंट है तेल में प्रोटीन बहुत है जैसे आपने सुनाए दालों में प्रोटीन होता है दालों में प्रोटीन सबसे ज़्यादा है भगवान का ईश्वर का दिया हुआ दालों के बाद दूसरे नंबर पर जो प्रोटीन सबसे ज़ादा है वो तेलों में है तो आप जो तेल में देख रहे हैं कि उसकी बास है वो बास जो है ना उसका और्गेनिक कंटेंट है प्रोटीन के लिए चार-पांच तरह के प्रोटीन है सभी तेलों में आप जैसे ही तेल की बास निकालेंगे उसका प्रोटीन वाला घटक गायब हो जाता है अब बास निकाल दिया तो प्रोटीन निकल गया और चिपचिपापन निकाल दिया तो उसका जो फैटी ऐसेड है वो गायब अब ये दोनों ही चीजें गायब हो गई तो तेल नहीं रहा वो पानी है एक तरह से इसलिए बागवट जीने सूत्र लिखा कि जिन्दगी भर वात की चिकितसा अगर आपको करनी पड़ जाए तो बहतर है कि आप शुद्ध तेल खाएं तो वात की चिकितसा ही ना करनी पड़े और मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि दुनिया में सबसे जादा रोग वात के ही है सबसे जादा रोग ये घुटने दुखना से लेकर कमर दुखना हड़ियों में दर्द ये वात के तो रोग है ही सबसे खतरनाक बात का रोग है हर्ट अटेक हिर्दैगात सबसे खतरनाक बात का रोग है पैरलिसिस सबसे खतरनाक बात का रोग है ब्रेन का डेमेज हो जाना तो ये खराब से खराब जो रोग आपकी जिंदगी में है इन में वात के खतम हो जाने की या वात के पूरी तरह से बिगड़ जाने की भूमिका सबसे बड़ी है फिर मैंने देखना शुरू किया कि हिंदुस्तान में ये रिफाइंड तेल कब से आये आसे 50 साल पहले तो कोई जानता नहीं था कि रिफाइंड तेल क्या होता है ये पिछले 20-25 वर्षों में आये हैं रिफाइंड तेल कुछ कमपनिया निकली इस देश में कुछ विदेशों से आई कुछ हिंदुस्तानी कमपनिया दोनों ने मिलकर रिफाइंड तेल का चक्कर चलाया रिफाइंड तेल बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है अब ये बहुत अच्छा उन्होंने कहा किसी ने माना नहीं तो डॉक्टरों से कहलवाया बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों से कहलवाया जो डॉक्टर अपने मरीजों को कहते है कि बाईया तेल हमेशा रिफाइंड ही खाना ये वाला तेल लाना वो वाला तेल लाना अलग-अलग ब्रेंड के हैं न सफुला ले आना सन फ्लावर ले आना ये ले आना वो ले आना इन डॉक्टरों के साथ मैंने जब वारताएं करना शुरू किया खासकर बंबई के कुछ डॉक्टरों को जो हर समय ये prescription के साथ कहना नहीं भूलते कि तेल सफूला का ही खाना या तेल ये ही खाना तो मैंने का डॉक्टर साब सफूला से आपका क्या रिष्टा है जो आप हर मरीज को कहते है तेल सफूला का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल तिल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल नारियल का ही खाना ये क्यों नहीं कहते तेल मुंगफली का ही खाना ये सफूला कहां से आ गया हमारे यहां तो नारियल का तेल होता है मुंगफली का तेल होता है तिल का तेल होता है सफूला का तेल ये हिंदुस्तान का तो वो डॉक्टर तो नहीं बताते हैं लेकिन उनकी पत्नियां बताती हैं वो सफोला वाला आता है न तो डॉक्टर साहब को कभी रेफरिज रेटर दे जाता है कभी टेलिविजन दे जाता है कभी डॉक्टर साहब और मुझे मिला के नेपाल की यात्रा करा देता है कभी हमारे बच्चों के साथ हमको अफरीका की सफारी दिखा देता है तो यह है चक्कर सारा कि एक तरह से किक बैक डॉक्टर साहब को प्रत्यक्ष और परोग शुरूप से मिल रही है इसलिए डॉक्टर साहब बार-बार कह रहे हैं सफोला का तेल खाना अब यह सफोला का तेल हमने लेकर टेस्ट किया लेबोरेटरी में सूरज मुखी का तेल जो अलग-अलग ब्रेंड का है वो टेस्ट किया लेबोरेटरी में दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences के कई डॉक्टरों को इसमें इंट्रेस्ट हुआ कि बात तो यह गहरी है इस कि तेल में जैसे ही आप बास को निकालेंगे और उसका चिप-चिपापन हटाएंगे वो तेल ही नहीं रहता तेल के सारे महतुपूर्ण घटक निकल जाते हैं और डबल रिफाइंड में तो कुछ भी नहीं बचता डबल रिफाइंड तो बिल्कुल छूच है कुछ ही नही उसमें और आप उसको खा रहे हैं तो तेल के माध्यम से शरीर को जो कुछ चाहिए वो मिलता नहीं आप बोलेंगे जी तेल के माध्यम से हमारे शरीर को क्या मिलता है मैं बार बार एक शब्द पे आपको ध्यान लाया HDL High Density Lipoprotein ये तेलों में से ही आता है आपके शरीर मे वैसे तो ये लीवर में बनता है लेकिन तेल खाएं तब खाएंगे नहीं तो बनेगा नहीं है तो शुद्द तेल आप खाएं तो आपके लीवर की मदद से HDL आपके शरीर में बहतरी निस्थती में रहे और ये HDL ही है जो आज की रिसर्च बताती है जो वात को कंट्रोल क अधर सकता है अच्डियल ही है तो आधुनिक विज्ञान का ये HDL और साड़े तीन हजार साल पहले के विज्ञान बागवट्ट चकित्सा का तेल ये दोनों एक ही चीज़े हैं तो आप शुद्द तेल खाएं तो HDL अच्छा रहे HDL अच्छा रहे जिंदगी में हर्ट टे में जुड़े हुए उनके उपर एक्सपरिमेंट किये खासकर 36 गड़ में हमारे कुछ मित्र हैं मैंने का भाई आप ऐसा करो चिकित्सा करनी है तो बागवट्ट की करो हाँ ठीक करेंगे तुम डॉक्टर बंद कर दो हाँ बंद कर देंगे तो ऐसे हमने कुछ हमारे दोस्त इकठे किये जिनको बहुत ज्यादा समस्या है कॉलेस्टरॉल की बहुत ज्यादा समस्या है ट्राइगलिसराइट की बहुत ज्यादा समस्या है हाई बीपी की ऐसे कुछ लोग इकठे किये और 36 गड़ में ये इसलिए किया कि 36 गड़ भारत में ऐसा एक राज्य है जहां प्रयोजन था और ये लगबग हम तीन साड़े तीन साल से कर रहे हैं अभी भी ये चालू है हमारा काम बंद नहीं हुआ है तो वहां हमने जिंजिन लोगों को शुद्ध तेल पर लाया उनका ये बंद करा दिया रिफाइंड और डबल रिफाइंड और शुद्ध तेल पर वो आते गए आते गए अभी उनकी इस्ति ये है कि जब हम उनको डॉक्टर को दिखाते हैं और पुरानी रिपोर्ट लेके जाते हैं कि देखो तीन सा पहले इनकी ये रिपोर्ट थी कॉलेस्ट्रॉल इतना डॉ इसलिए उनके ट्राइगलिस्राइट्स लेवल कम हुए, कॉलिस्ट्रॉल लेवल, माने VLDL, LDL कॉलिस्ट्रॉल लेवल कम हुए, HDL उनका बहुत तेजी से बढ़ा, बलड प्रेशर उनका अपने आप कम हुआ, हर्ट अटेक आने की जो कंडिशन बनी हुई थी वो पूरी तर ये आया रिपोर्ट और बागबट जी का देखकर फिर मैंने देखना शुरू किया, आप भी जरा पुरानी चीज़ें याद करिये, 20 साल पहले की, 25 साल पहले की, तो हमारे घरों में बहुत सारी चीज़ों में बहुत बार तेल का उप्योग होता था, और तेल के साथ घी का उप्योग तो और भी ज्यादा होता था, तेल और घी एक ही कैटेगरी मान लें, आदुनिक विज्यान के हिसाब से, वैसे आयुरवेद के हिसाब से दोनों अलग कैटेगरी हैं, लिकिन एक मिनट के लिए मान लें हम, कितने बार हम घी का उप्योग करते थे घरों में, शीर जगे तेल, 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 कितनी जगे घी, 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 और 40 साल पहले मैंने तो नहीं सुना, पता नहीं आपने सुना, मेरे पिता जी को मैं पूछता हूँ कि कितने हर्ट अटेक होते थे, तो मेरे पिता जी कहते हैं, अपने परिवार में तो एक भी नहीं हुआ, शायद आप 40 बारे वर्षों में क्या ऐसा हो गया जो इतने हर्ट अटेक हो रहे है परसों किसी ने मुझे कहा कि 17 साल के बच्चे ने हर्ट का ओपरेशन कराया अभी यहां चिन्नाई में अपोलो में या पता नहीं कहां अब 17 साल की उमर में आपको बाईपास करवाना पड़े एंजियोग प्लास्टी करानी पड़े यह तो दुखद इस्थती है और यह दुखद इस्थती बहुत दिन समझने के बाद पैदा हुई है रिफाइंड तेलों से डबल रिफाइंड तेलों से तो भागवट्ट सूत्र के अनुसार आज में आपको विंती करता हूँ कि जिंदगी भर वात की बीमारियों से अगर बचना है आपको तो तेल शुद्ध खाईए तेल एकदम शुद्ध खाईए अब आपका तुरंत अगला प्रशन आएगा चिन्नई में मिलता नहीं दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं है जो कहीं न मिले अर्थशास्त्र ये कहता है कि आप डिमांड खड़ी करो हर चीज की सप्लाई होती है जब रिफाइंड और डबल रिफाइंड तेल बिक सकता है तेल निकालने वाली मिले लग जाएंगे और अब घानी लगाना बहुती आसान है पहले एक जमाना था जब घानी लगाओ तो खर्चा बहुत होता था अब तो 20-25 अजार रुपई की छोटी मशीन आती है और उसी मशीन में सब तरह के तेल निकल सकते है अलग अलग मशीन भी लगाने की ज़रुवत ने आप चाहें तो घानी भी लगा सकते है वो तो 18-20 अजार की ही आती है बेल से चलने वाली घानी वो अब महंगी नहीं रह गई है और बहुत आसानी से तेल निकल आता है तो इसलिए आप तेल शुद की तरफ बढ़ जाईए और मैं आपको जो रिसर्च कहती है वो कह रहा हूँ कि जिस तेल में चिपचिपापन जितना ज़ादा होगा वो आपके लिए उतना ही उप्योगी है जिस तेल में बास जितनी ज़ादा होगी वो उतनी ही उप्योगी है सर्सों के तेल के बारे में सारे डॉक्टर्स All India Institute के जो रिसर्च कर चुके हैं वो ये कहते है सर्सों के तेल का डबबा मूँ पे लगाओ और जो आँख में से आशू तुरंत ना निकले है तो समझ लो वो नकली है उसकी इतनी तेज बास आएगी कि हांक से आशू निकली आएगी नाक चलना आपकी शुरू होई जाएगी वो कहते हैं वो उसके शुद्धता की गारंटी है तो आप इसको अपने जीवन में ध्यान रखें वात के रोगों को जीवन भर चिकितसा करनी है तो तेल की मदद से ही सबसे जादा उपयोगी है और तेल खाने के तरीके आप सब जानते हैं उन्हें बताने की जरूरत नहीं है कि सबजी में कितना तेल डालना डालों में या आपके दूसरे भोजन पकवानों में तेलों का किस तरह से उपयोग करना मैंने ये देखा हिंदुस्तान में कि हमारे यहां तीज त्योहार होते हैं और हर तीज त्योहार में कुछ खास तरह के व्यंजन और पकवान बनते हैं मैंने ये देखा है कि कुछ खास तरह के त्योहार में कुछ खास तरह का तेल उपयोग हो रहा है दूसरे तरह के तेओहारों में दूसरे तरह का तेलोपयोग हो रहा है उसके पीछे बड़ा साइंस है बहुत बड़ा साइंस है बहुत बड़ा विग्यान वो विग्यान ये है कि जैसे मान लीजे होली के आसपास के तेओहार चैत्र के महीने के तेओहार अब फागुन और चैत्र के महीने के तियोहारों में जो जो पकवान बन रहे हैं आप उन पर अगर नजर डाले हैं तो वो उस मौसम के हिसाब से बहुत ही अनुकूल है दिवाली के आसपास के जो तियोच तियोहार हैं नवंबर दिसंबर के या अक्टूबर नवंबर के उन में जो पकवान बन रहे हैं वो खास तरह के प्रप्रेशन हैं बहुत गहरा विग्यान कभी मौका मिला तो इस पे अलग से ही बात करूंगा कि तियोहारों में पकाये जाने वाले जो व्यंजन है वो हमारे शरीर को किस तरह की मदद कर रहे हमारे वैग्यानिकों ने महरशियों ने ये देखा कि जीवन के दिनों में अगर ठंड के दिन है तो शरीर में क्या प्रक प्रकोब जादा है गर्मीके दिने थो शरीर में कौन प्रकोब जादा प्रकोब पाने इन भाद पितرف यह तीनहीं तरह कि तो उनको सय्यमित रखने के लिए कौन सी चीजां प्रकृती ने दिये हैं तो व्यंजनौ में वही चीजां डाली गई जैसे अब मैं आपको थोड़ा और इस पश्ट करता हूँ ये बात अमूर्थ है लेकिन अब थोड़ी मूर्थ करता हूँ सरदी के दिनों में जितने भी तियोहार आप मनाते हैं या जितने भी तियोहारों में आप अपने जीवन को लगाते हैं ये सब तियोहारों में आप देखो भोजन ज्यादा से ज्यादा आपके हिसाब से गरिश्ट होता है प्रपरेशन कुछ इस तरह के होते हैं जैसे आप तिल खा रहे हैं सरदी के दिनों में भरपूर तिल खाया जाता है और तिल के तरह तरह के व्यंजन बनाये जाते है अगर आप गुजरात में रहते हैं तो अड़दिया खाया जाता है अड़दिया दुनिया का इससे अच्छा शायद कोई पकवान न हो अड़दिया जिसको कहा जाता है उड़द की डाल का बनता है अड़दिया, ऐसे ही राजिस्थान के कुछ इलाकों में विशेश पकवान है, ऐसे उत्तर प्रदेश के इलाकों में कुछ पकवान है, लेकिन अगर महसूस करें, तो ये सब भारी हैं, भारी, गुरुत्त है इसमें, बागबटी जी ने एक शब्द इस्तेमाल किया, गुरु है कि कोई चीज आसानी से ना पचे, दीरे दीरे पचे, देर में पचे, क्यों? अब ये ठंडी के दिन होते हैं, तो ठंडी के दिनों में शरीर में पित जो है न, थोड़ा कम होता है, पित थोड़ा कम होगा, वात जादा बढ़ा हुआ रहेगा, और कफ सबसे जादा हुआ है तो कफ का असर हमारी जठर अगनी पर है अब कफ का असर जठर अगनी पर है तो जठर अगनी भी थोड़ी कम रहती है थोड़ी जो गर्मियों के दुनों में वो भड़कती है उतनी नहीं होती तो अगर आपकी जठर अगनी कुछ कम है कफ के प्रभाव में है तो आप भोजन भी ऐसे खाईए जो तुरंत पचने वाले नहीं है धीरे धीरे पचने वाले हैं ताकि जठर अगनी उसके साथ मेल कर ले अपनी गती का ऐसे समझ लो जठर की गती कम होती है तो खाये जाने वाला खाना भी कम गती से तो बहुत अच्छा है तो सोस समझ कर ये तै किया गया कि सर्दी के दिनों में तिल खाना है सर्दी के दिनों में मुंगफली खानी है सर्दी के दिनों में गुड़ खाना है सर्दी के दिनों में घी सबसे ज़्यादा खाया जाता है और आपने अक्सर वैद्यों से सुना होग का सेहत बनानी है तो यही दिन सबसे अच्छे हैं मने खूब अच्छा खाओ और भगवान का दिया हुआ भी इन महिनों में भरपूर होता है तिल भी इनी महिनों में आते हैं मुंगफली भी नई इनी महिनों में आती है चने भी इन महिनों में नई आते हैं तो अच्छा खान खाने का समय यही माना जाता है सरदियों का और अच्छा खाना वो जो गुरुत वाला है गुरुत वाला वो जो थोड़ा धीरे-धीरे-धीरे-धीरे पच्छता है तो कितना बड़ा मेल बिठाकर हमारे लोगों ने हमारे व्यंजनों को त्योहारों के साथ जोड़ा गर्मी के दिनों में उल्टा होता है गर्मी के दिनों में आपका पित भढ़कता है बने अगनी तीव रहे तो आप ऐसा खाना खाओ जो जल्दी हजम हो जाए बारिश के दिनों में सम रहता है पित जो है बहुत ही कम होता है तो बारिश के दिनों में यह कहा जाता है कि भाईया सबसे हल के खाने में बहुत restriction है क्यों जी ऐसा खाना तो आप खाई नहीं सकते जिसमें पानी बहुत हो क्योंकि शरीर में पानी बहुत होता है उस समय प्रकरती के हिसाब से शरीर चलता है तो बारिश के दिनों में अक्सर आपने सुना है जैन सादू संतों के मूझे के हरा हरा पत्ती क हरा सबजी मत खाओ हरा सबजीयां मत खाओ ये वगरा वगरा हरे पत्ती की सभी सबजीयां बहुत पानी भरी बहुत पानी शरीर में पहले से जादा है क्योंकि बारिश में नमी जादा है तो आप जादा पानी के शिकार होंगे जादा पानी भी अच्छा नहीं है कम पानी भी अच्छा नहीं है तो इसलिए सादू संत जो कहते हैं वो भी कुछ विज्ञान के आधार पर कहते हैं बस अंतर इतना है कि हमारे दिमाग में क्यों इतना गहरा घुसा हुआ है कि जब तक क्यों explain कोई नहीं करता हम ना उसकी बात सुनते हैं ना मानते हैं तो अपने देश में बागवट जी के अनुसार वात की चिकित्सा जिन्दगी भर अच्छी रहे आपकी तो तेल शुद दखाईए ये एक सूत्र अब दूसरा सूत्र वो कहते हैं कि पित्त की चिकित्सा पित्त जिन्दगी भर आपका ठीक रहे आपको तकलीफ ही ना आए तो कहते हैं देशी गाय का घी खाईए पित्त को जिन्दगी भर सम रखने के लिए अगर कोई एक चीज उन्होंने बताई है सबसे अच्छी वैसे तो उन्होंने सेक्ड़ों चीज़ें बताई है सबसे अच्छी तो उसकी ऊपर की शिरणी में गिनती है घी घी माने गाय का घी बहस के घी के लिए उन्होंने बोला है लेकिन उन्होंने कहा है कि वो एक ही कैटेगरी के लोगों के लिए है जो कुष्टी लड़ते है कुष्टी लड़ते हैं बहने पहलवानी करते हैं दंड बैठक लगाते हैं पहलवानी करते हैं वो भूमाते हैं इनके लिए उन्होंने कहा है कि ये गाय का घी कभी न खाएं, ये भैस का ही घी खाएं, क्योंकि होना ही उनको भैस के जैसा है। जो कुष्टी लड़ रहे हैं, अखाडे में दंड बेठक लगा रहे हैं, मुगदर घुमा रहे हैं, वगरा वगरा, इनके लिए है भैस का घी, बागवट जी कहते हैं कि वो अगर गाय का घी खाएंगे तो बीमार पड़ेंगे, और आपने अगर भैस का घी खाया तो आप त जिंदगी बर शांत रखना हैं, शमित रखना हैं, समवस्था में रखना हैं, तो सबसे अच्छी चीज जो उन्होंने बताई हैं, वैसे तो सेकड़ों हैं, लेकिन मैं सबसे अच्छी चीज पहले बता रहा हूँ, वो कहते हैं, नमबर एक की चीज है कफ को शांत रखने के लिए वो है गुड हैं और ओब्लिक करके उन्होंने एक चीजब बताइए है शहद तो वो कहते हैं कि जो शहद खा सकते वो शहद खाएं जो नहीं खा सकते वो गुड खाएं अब आप मैसे जो जहन सिध्धान्तों का पालन करने वाले हैं उनके लिए है गुड़ और जो जेन सिध्धान्तों का पालन नहीं करते वो शहद भी ले सकते हैं तो तीन चीज़ों की अब बात में कर रहा हूँ पहली चीज हो गई शुद्ध तेल, दूसरी चीज हो गई गाहे का घी, और तीसरा हो गया गुड़, उल्टे से शुरू करता हूँ, गुड़ कफ को कैसे शांत रखेगा, आधुनिक विज्यान की जानकरी कुछ मैं आपको इसमें जोड़ना चाहता हूँ, कफ जब भी बिग पुड़ेगा, तो आप समझ लो, आपके शरीर में फॉस्फोरस की कमी है, और फॉस्फोरस का एक छोटा भाई भी है, आरसेनिक, आरसेनिक वैसे तो शरीर में न रहे तो अच्छा है, क्योंकि जहर है, लेकिन बहुत मामूली मात्रा में रहे, तो फॉस्फोरस को ताकत दे यह आरसेनिक फॉस्फोरस का कॉंप्लीमेंट्प्री है आरसेनिक यह केमिस्ट्री की बात है अब आप समझ लीजिए कि कफ आपके शरीर में बढ़ गया इसका माने फॉस्फोरस कम हो गया तो बागवट जी ने कितनी कितनी इंटेलीजेंसी से चुना गुड़ खाओ हमने तोड़ा मात्रा में आरसेनिक भी है लेकिन फॉस्फोरस उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में है और गुड़ जो बना है ना किस से बना है गन्ने के रस से तो गन्ने के रस को टेस्ट किया तो पता चला गन्ने के रस में फॉस्फोरस है लेकिन गन्ने के रस से ज़्यादा गन्य के रस्प में भी फॉस्फोरस है लेकिन उससे ज़्यादा गुड़ में है तो क्या किया हमने गन्य के रस्प को गरम किया तो गरम करने की जो प्रक्रिया है इसमें फॉस्फोरस घटा नहीं बढ़ा ये पता नहीं क्या अधूद विग्या नहीं तो बागवट्टी जी ने ये नहीं का कि गन्ने का रस्पी हो उन्हों ने का गुड़ खाओ गन्ने के रस्प को भी वो कह सकते थे क्योंकि फॉस्फोरस उसमें है लेकिन गन्ने के रस्प से ज़़दा बहत्री निस्थटी का फॉस्फोरस गुड़ में है जो सबसे जल्दी हजम होता है ये गुड ऐसी अधवुत चीज है, जो एक दिन के बच्चे को भी खिलाया जा सकता है, एक दिन के बच्चे को, आज बच्चा पैदा हुआ, आप शाम को उसे गुड दे सकते हैं, आज ही दे सकते हैं, तो आप जो है, एक ऐसी इस्थती में हैं, जहाँ आपके पास कई चीज प्लाब्द हैं, उनमेंसे बागवटी जी चुनकर दे रहा है कि देखो यह है अब गुर बनाने के पहले एक और चीज बनती है जिसको मराठी में कहते है काकवी तरल गुर बड कहिए उसको, तरल गुर राब कहते हैं कई लोग उसको राब, राजिस्थान में राब कहते है वो ये कहते हैं कि गुड़ और राब में आपके पास अगर चोईस है तो राब खाईए वो गुड़ से भी ज़्यादा अच्छी है तो राब हमने बनवाई और उसको टेस्ट किया लिबरेटरी में तो गुड़ से बहतरी निस्थती का फॉस्फोरस राब में है तो आपकी जिन्दगी का इसको हिस्सा बना लीजे हिस्सा कफ की जिन्दगी में तकलीफ कभी भी नहीं आए जो आप राब और गुड़ खाएं ये आपकी जिन्दगी का हिस्सा हो जाना चाहिए अब आप पूछेंगे जी कौन सा गुड़ खाएं बजार में कई तरह के गुड़ है एक गुड़ है जो बहुत गोरे रंग का होता है सफेद सफेद होता है जो गुड़ का रंग जितना जादा साफ वो उतना ही बड़ा जहर आप कहेंगे जी ये गुड़ तो बहुत ही बढ़िया एक दम सफेद ये सफेद रंग के चक्कर में हम बर्बाद हो गए है जब से अंग्रेज आए ना हमारे दिमाग में भूद गुज गया हर चीज हमें गोरी चाहिए हर चीज गोरी हर एक रंग सफेद चाहिए हाँ मैं रविवार का अखवार जब पढ़ता हूँ नो तो मेट्रिमोनियल कॉलम्स आते हैं सबको गोरी पतनी चाहिए भले चाहने वाला चिककट काला हो उसको गोरी ही चाहिए बागबटी जी कहते हैं कि प्रकरती में आप इसको ध्यान से सुने प्रकरती में जिन चीजों का रंग जितना ज़्यादा सफेद है वो उतनी ही आपके लिए अनुकूल नहीं है इसको ध्यान से समझे प्रकरती में जिन चीजों का रंग जितना ज़ादा सफेद है वो आपकी अनुकूल नहीं है उधारण के लिए भहस का दूद भी बहुत सफेद है वो पहलवान के लिए है आपके लिए नहीं है भहस का दूद और गाय का दूद एकडम पीला है पीला उकूलता जादा है तो प्रकरती में गन्ना है ना गन्ने का रस कभी भी सफेद नहीं होता आपने तो देखा है ना अच्छे से गन्ने का रस तो हरा हरा ही होता है फिर ये सफेदी कहां से आई मैं आपको बहुत विनमरता पूर्वक कहता हूँ ये सफेदी आती है निर्मा वा यहां हूँ वो आप कभी विश्वास करें या ना करें लेकिन सच यही है कि गुड़ बनाने वाले आपका जो सफेदी का लालच है ना सफेदी के प्रती आपका मौ उसको ध्यान में रखते हुए इतना निर्मा डालते हैं इतना वाशिंग पाउडर उसमें डालते हैं गन्ने इसे भी छूईये मत तो फिर आप कहेंगे जी गुड़ कौन सा अच्छा है गुड़ का जो नैचुरल कलर है वो वही है जो चौकलेट का होता है चौकलेट आपने देखिए जिस रंग की चौकलेट है रंग वही गुड़ का सबसे अच्छा तो गुड़ खरीदते समय ध्य चाहिए तो दुकान वाले को बोल कर लाईए कि भाई हमको ये सफेद वाला नहीं चाहिए तो कहेगा कौन सा चाहिए तो वो जो काला काला सा थोड़ा चौकलेटी कलर का गहरे लाल रंग का वो दे दो तो वो भी है उसके पास वो अंदर रखता है क्योंकि वो से मालुम है पुसकी आप लेने वाले है नहीं उसे तो वो अंदर रखता तो है आप जब मांगोगे तो वो वही लेके आएगा ये गुड़ जहांसे भी बनकर आरहा है वहां फिर संदेशा जायेगा ये सफेद बनकर दो कोई मांग नहीं रहा कोई ले नहीं रहा सब को अब वो ही चाह वो आपके लिए बहुत अच्छी नहीं है अब गुड के अत्रिक्त मिठाई में जरा चले तो क्या है? चीनी आज के समय में बागवट जी के समय चीनी नहीं थी इसलिए उन्होंने उस पे कोई सूत्र नहीं लिखा क्योंकि उन्हें कोई कल्पना भी नहीं थी एक है सभिता यूरोप और अमेरिका की जहां से चीनी आई और दूसरी सभिता है भारत की जहां से गुड आया एक ही रौ मिटीरियल है एक ही रौ मिटीरियल है चीनी बनाने के लिए भी गन्ने का रसी लगता है गुड़ बनाने के लिए भी गन्य का रसी लगता है और थोड़ा सा आगे बढ़ है कि एक ही raw material है गेहूं का आटा जिस से रोटी भी बनती है पूड़ी भी बनती है पराठा भी बनता उसी से पाव रोटी भी बनती है और डबल रोटी भी बनती ठीक है सब्विताओं का अंतर है raw material सेम है गेहूं का आटा वो हिंदुस्तान में भी है वो अमेरिका में भी है वो कनाडा में भी है वो भारत में भी है लेकिन वो गेहूं के आटे से बनाते हैं पाव रोटी और डबल रोटी हम गेहूं के आटे से बनाते हैं रोटी, पूड़ी या पराठा या आधी-ाधी बहुत सारी चीज है अंतर क्या है जी? अंतर प्रोसेस का है प्रक्रिया का अंतर है प्रक्रिया का अंतर है raw material सेम है, end product भी सेम है, खाये जाने के लिए बन रहा है लेकिन प्रक्रिया अलग अलग है, वो रोटी बनाएंगे तो पहले आटे को सड़ाएंगे ferment करेंगे, और आटे को सड़ा सड़ा के पुराना पुराना करकर के फिर उसमें से पाउर रोटी ही बनेगी रोटी तो बनने ही पाएगी, क्योंकि आटे के fermentation के बाद रोटी बनना मुश्किल होता है और हम आटे को पानी में गूंदेंगे और ततकाल उसकी प्रक्रिया करके रोटी बना लेंगे वो प्रक्रिया नहीं कर पाते क्योंकि उनको कोई सिखाने वाला नहीं, कोई university नहीं, कोई college नहीं इसी तरह से उनके आच शक्कर में होता है कि गन्ने के रसको, कई देशों में गन्ना उत्पन होता है, बराजील में, मेकसिकों में बगएरा बगएरा तो वो गन्य के रसको प्रोसेस करते करते चीनी बना लेते हैं हम चीनी की तरफ नहीं गए हमने गुड़ ही बनाया क्योंकि चीनी बनते ही अब आप ध्यान देना जो मैं कहने जा रहा हूँ चीनी बनते ही फॉस्फोरस खतम होता है चीनी बनते ही फॉस्फोरस कफ का शमन करने के लिए अब वो है ही नहीं चीनी में तो आप जो चीनी खा रहे हैं वो जिस उद्देश के लिए खा रहे हैं वो पूर्ती ही नहीं होती और चीनी एक ऐसा केमिकल है अगर मैं ब्लैक बोर्ड लेके चौक पे समझाना शुरू करूँ तो समय थोड़ा जादा लगेगा लेकिन अंतिम बात आप जल्दी समझ जाएं चीनी जब आपके शरीर में जाती है और ये तूटती है हर चीज अंदर जाके तूटती है माने पच्चती है तो इसके सबसे अंत में जो बनता है वो एसिड है और गुर जब शरीर में जाता है और तूटता है तो इसके सबसे अंत में जो बनता है वो छार है अब मैंने आपसे थोड़े दिन पहले कहा था पता नहीं याद है के नहीं पेट में हमेशा अमल है ठीक है अब पेट में तो अमल पहले से है प्रकरती का दिया हुआ आपने चीनी खाई चीनी में से भी अमल ही निकला तो अमल तो बढ़ गया ना जरूरत से ज़्यादा और ये बढ़ा हुआ अमल अगर पेट में आपके है तो ये खून में भी जाएगा आप इसे रोक नहीं सकते क्योंकि पेट में जो है वो खून में भी जाएगा और खून में अमल बढ़ता ही गया रोज आपने एक चम्मच चीनी खाई दो चम्मच चीनी खाई तीन चम्मच चीनी खाई हर दिन उसमें से अमल निकल रहा है और पेट का अमल भी उसमें जुड़ रहा है फिर जुड़ रहा है फिर निकल रहा है फिर दस साल का हिसाब नि दो चम्मच माने हो गई लगबग 10 ग्राम के आसपास तो 10 ग्राम चीनी रोज की एक साल में कितनी 10 साल में कितनी 30 साल में कितनी 40 साल में कितनी हिसाब निकालोगे ना तो मरते समय तक एक बोरा चीनी तो कोई भी खा लेता है 100 किलो तक अब इतनी चीनी खा के जो एसिड बनेगा वो कहा जाएगा बिचारा आपका किड्मी जितना निकाल सकता है वो निकालने की कोशिश करेगा लेकिन सब नहीं निकाल पाया तो ये रक्त में ही रहेगा और यही एसिड है जो वात के रोग आपको पैदा करेगा तो इसलिए चीनी और गुड एक ही चीज में से बनने वाली दो मीठी वस्तुएं हैं लेकिन गुड में क्या है गुड जब आप खाएंगे फासफोरस किसी भी चीज में रहे चार पंड रही रखता है वो उस चीज को माने उसमें alkaline की property ही रहती है तो गुड कितना भी खाएंगे चार ही बनेगा और वो चार पेट के अमल को balance करता रहेगा तो पेट की अमलता बढ़ने नहीं पाएगी तो जिंदगी आपकी सुखद और निरोगी होती जाएगी अब इसको और एक तरीके से समझाता हूँ गुड और चीनी पे जब हमने experiment किये तो पता चला चीनी को पचाने के लिए पूरे शरीर को वैसी ही ताकत लगानी पड़ती है जैसी ठंडे पानी को पचाने के लिए लगती है पूरा शरीर जुक जाता है तब चीनी जाके पचती है और सबसे देर में पचती है आपने जो दाल खाई है वो पच जाएगी गेहूं पच जाएगा चना पच जाएगा मटर पच जाएगी चीनी सबसे अंत में जाके पचेगे और उसको पचाना पड़ता है लेकिन गुड़ दुनिया में ऐसी अधवुत चीज है जो बनाई हिंदुस्तानियों ने कि गुड़ सब को पचा देता है गुड़ तो सब चीज को पचा देता है चीनी को पचाना पड़ता है मेरी बात समझ में आ रही है आपको गुड हर चीज को पचा देगा खुद ताकत लगा देगा आपने गुड के साथ कुछ भी खाया है वो सब चीज़ें गुड पचा देगा लेकिन चीनी को पचने के लिए पूरी ताकत लगती है तो चीनी जब पचेगी तो दूसरी चीज़ों को तकलीफ कर देती है तो इसलिए बहतरी इन है क्यों गुड खाये जिंदगी बर कफ के रोग आपको नहीं आएगा फिर अंत में वोई सवाल मिलता नहीं जी ये रोना बंद कर दीजे दुनिया में हर चीज मिलती है जहर भी है अमरुद भी है आपको क्या चाहिए और आज की दुनिया है ना आज की दुनिया माने आज का मार्केट माने आज की एकॉनमिक्स वो बायर्स एकॉनमिक्स है कंज्यूमर्स एकॉनमिक्स है buyer's market है consumer market है माने जो ग्राहक मांग करेगा वोई चीज बजार में टिकेगी ग्राहक मांग ही नहीं करेगा तो वो टिकने वाली ही नहीं है तो आप मांग करना शुरू करो जी गुड़ चाहिए गुड़ चाहिए गुड़ चाहिए तो आप में से ही कई लोग खड़े हो जाएंगे बोलो कितना चाहिए मैं कोलापूर जाके आता हूँ गुड़ वाले से बात करके आता हूँ हमारा गुड़ जो है हमें सफेद नहीं चाहिए हमें तो वो वाला गुड़ चाहिए जो काला का कोई कहेगा मैं बिहार जाके आता हूँ गुड़ वाले से बाता है जहां जहां गुड़ बनने के बड़े केंद्र है बिहार बहुत बड़ा केंद्र है गन्ना होता है करनाटक में बहुत गन्ना है महाराश्ट तो गन्ने का सबसे बड़ा केंद्र है इंदोस्तान में आपका महाराश राप के बॉर्डर पर ही है आंध्र प्रदेश में बहुत गन्ना है तमिल नाडू में भी गन्ना है कई इलागे तमिल नाडू में गन्ने के जहां जहां गन्ना होता है वहां गुड़ बन सकता है आप गुड़ बनाने वाले को बस संपर्क कर आप ले लो उससे वो कहता है जी मेरा गुड़ 15 रुपाई किलो आपको मैं 17 रुपाई किलो ले लूँगा तुम इसमें ये जहर मट डालना और वो 2 रुपाई किलो आपने जो जादा दिया वो जिंदगी के लिए कोई कढ़िया सौधा नहीं है बहुत फाइदे का सौधा है तो गुड़ बनाने वाले इस देश में आज भी हजारों की लाखों की संख्या में हैं गाउं गाउं में हैं आप उनसे संपर्क कर लीजे और कोई एक गुड़ का केंद्र ही शुरू कर दीजे आपके आपस में सब लोगों को जितने कम से कम पान साथ सो लोग यहां बैठे इतने घरों के लिए गुड़ आ सकता है जरूरत के हिसाब से आपको उपलब दो सकता है तो यह मत कहिए कि मिलता नहीं हर चीज इस देश में मिलती है छोट छोटे गाउं में भी उपलब दै कुछ लोग गुड़ खाईए कुछ लोग काकवी खाईए माने जिसको राब कहत अब गुड़ को दूद और दही में खाने का नियम है वो बागवट जी कहते हैं वो कहते हैं जी दही में मिला के गुड़ खाया जाए दूद में गुड़ कभी मत मिलाईए दूद में कैसे खाईए जी दूद में ऐसे खाईए कि पहले गुड़ खा लीजे पीछे से खा लेजे, दूद में गुड मिला नहीं सकते, और दही में कभी भी बिना मिलाए मत खाये, आप में से कोई बेहार वाले है ना, तो वहाँ पर एक बहुत बढ़िया व्यंजन मिलता है, उसका नाम है दही चूडा, दही चूडा ही कहते हैं, चूडा, ये मिथिला में मैंने ख लाते हैं, उन जिलों में जब भी आप जाएं, तो मेहमान को वही परोस के लाते हैं, तो मैं भी महमान जैसा ही रहता हूं, तो मुझे हर घर में दही चूडा मिलता है, तो वो दही डाल के लाते हैं, उपर से गुड डाल के लाते हैं, दही के ऊपर गुड रहेगा, तो मैं अकल में आया कि वो सब बागबट के चेले हैं, दही में गुड मिला के पहले से ही चिवडा पे रखके लाते हैं, तो दही में गुड मिला के ही खाईए, अगर आप दही खा रहे हैं तो गुड मिला के ही खाईए, तो दही के कई दोश जो आपके लिए अनुकूल नहीं है, व तेरा कहने का मतलब यह अब गुड़ के कितने प्रिप्रेशन है हमारे घर में गुड़ का तिल का प्रिप्रेशन एक है तिल पट्टी कहते हैं गजक गजक तो भरपूर गजक खाये क्यों खाये जी तिल है और गुड़ है गुड़ में जो केमिकल है और गैनिक तिल में तिल की पट्टी बनाईए, गजक बनाईए, नहीं तो तिल का लड़ू बनाईए, गुड के साथ बनाईए, फिर इसी तरह से मुंगफली है, मुंगफली भी छारी है और गुड भी छारी है, तो मुंगफली और गुड मिलाके वो पट्टी आती है, वो खाईए, बच्चों क खाईए क्योंकि इस समय आपके शरीर को इनी की जरूरत है तो कफ जिन्दगी से बहुत दूर रहेगा तिल खा रहे हैं गुड़ खा रहे हैं मुंगफली खा रहे हैं कफ बढ़ने की बिल्कुल संभावना नहीं तो जिन्दगी में कफ के रोग आने की संभावना नहीं अब जानते कफका सबसे खराब रोग क्या है मोटापा मोटापा कम करना है तो भरपेट गुड़ खाईए भरपेट तिल खाये भरपेट मुंग्फली खाये मोटापा भी कम हो जाएगा आपको डर है ना तिल खाएंगे जी उसमें से तेल है तेल तो है तिल में लेकिन वो HDL वाला LDL वाला नहीं है VLDL ये मोटापा जो है ना वो VLDL और LDL का चक्कर है HDL जैसे ही बढ़ेगा मोटापा अपने आप कम होगा पेट अंदर ही जाएगा आप में से कोई भी मेरे कहने पर तीन महीने एक एकस्परिमेंट कर लीजे तिल चबा चबा के खाईए खाने के बाद तीन महीने के बाद वजन ना पेंगे आठ दस किलो कम मिलेगा कम से कम इतना कम मिलेगा खाना खाया खाने के बाद आप सौफ खाते हैं ना सौफ की जगे तिल खाये और काला खाया तो और ज़्यादा वजन कम मिलेगा काला तिल एक है सफेद काले के गुणवत्ता सफेद से भी जादा है लेकिन ये इनी चार महिनों में गर्मी में अगर आपने यही तिल खाया तो प्राबलम आएगे बागवट जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है ये फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत ज़्यादा लिबरल हों तो होली के दिन तक वो कहते हैं तिल खाने का समय है होली होते ही तिल कम करिए या खतम करिए फिर कुछ और चीज आएगी वो क्या आएगी वो में बता दो लेकिन आप ये करके देख लीजे चार चीजों को ज़्यादा उपयोग आप करेंगे वजन आपका कम होता जाएगा पेट का अमल कम होता जाएगा घुटनों के अंदर का जो कई बार कहते हैं न डॉक्टर यूरिक एसिड जमा हो गया जी यूरिक एसिड यूरिक एसिड क्या है अमली ही तो है तो ये यूरिक एसिड आपको कम करना है तो गांट के सब जो मने जोडों के दर्द आपको कम करने हैं तो इन के लिए ये सब चिकित्सा बताई है तिल है, गुड है और मैंने एक चीज बोली थी कि अगर आप जैन नहीं है तो शहद है शहद में बागवट जी कहते है छोटी मदुमक्षी का शहद बड़ी का नहीं तो शहद लाएं तो उसको पूछ लीजे तो एक हिस्सा हो गया कफ का अभी दूसरा पित्त का हिस्सा पित्त का हिस्सा बहुत क्लियर है, एकदम straight forward है, कि घी जादा खाएंगे पित्त आपका हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है, वो बारिश के दिनों में और ये जो गर्मी के दिन होते हैं उस समय घी जादा खाएंगे ताकि पित्त को कंट्रोल करके रखेंगे और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्ध देख, अभी ये जितनी बात है, आप सोचो कितनी सरल है, बस हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करना है, जीवन शैली में बदलाव से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगे दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेगे तो ये तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चलें, अब और दूसरी चीज़ों पर में चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके आसपास हैं और आपके वात-पित-कफ तीनों को संपे लाने में मदद कर सकती हैं ये तीनों संभाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीज़ें तो बागवटी जी कहते हैं, रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं, सब वहीं है बागवटी जी ने एक सूत्र लिखा है, दुनिया का सबसे बड़ा औशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा औशदी केंद्र, रसोई घर है अब दुर्भागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला वहां मसाला कुछ नहीं है सब औशदी है मसाले का और औशदी का अंतर मालूम है ये मसाला तो शब्द ही भारत का नहीं है पहले तो ये बता दूँ ये अर्बिक शब्द है फारसी से अर्बी में आया अर्बी से हमारे घुज गया हिंदी में और जगे जगे घुज गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राज्य रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है मुगलों के राज्य के पहले एक भी जगे किसी भी शास्त्र में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशुरुत में कहीं मसाला नहीं है बागवट की कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए है न दस्वी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाले शब्द का इस्तेमाली नहीं किया हर जगे है तो औशदी है औशदी औशदी जीरा औशदी धनिया औशदी ये औशदी के रूप में है तो इनकी जो प्रापरटीज हैं, रसोई घर की, आउशदियों की, ये सब आपके चिकितसा के लिए है अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने, जो हमारी दादी हैं, नानी हैं, उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया, सबजी बनाना, तो क्या-क्या डालना, जीरा चाहिए, धनिया चाहिए, हींग चाहिए, मात्रा कितनी-कितनी चाहिए वो सब बड़े वेग्यानिक और चिकितसक लोग रहे होंगे क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद पित कफ की स्थती सम और असम होती रहती है आप जानते हैं सुबह जो है ना वाद जादा होता है शरीर में सुबह सुबह दुपहर को पित जादा होता है, शाम को कफ जादा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो बात पित कफ उपर नीचे होता रहता है तो सबजियों में उसी के हिसाब से औशदियां डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक दिन मैंने दादी से पूछा कि यही सबजी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाईन थी शाम को खाई तो नहीं क्यों तो उसने उत्तर तो नहीं दिया तो उसने का मेरी माने ऐसा सिखाया बस बात खतम हो गई अब उस समय मैं भी मान लिया कि ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकितसा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाइन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाइन है और दुपहर को पित बढ़कता है आप जानते हैं और वो स्वावाविक है क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़कना ही चाहिए तो उस समय अजवाइन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाइन की जरूरत होती है पित्त को सम पे लाने के लिए तो भारत में ज़्यादा तर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाइन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठा उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीजें है ज़्यादा तर अजवाइन ग्रस्त होती है या अजवाइन से बनती है क्योंकि पित्त को सम पे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे है हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम GDP का कैलकुलेशन करते हैं ग्रेजों के फॉर्मूले से GDP निकलता है इस देश का ग्रॉस डॉमेस्टिक प्रॉडट्ट तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि GDP में आप विचित्र विचित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो GDP का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ी डकेतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो GDP बढ़ेगा और प्रधान मंतरी छाती ठोक के कहगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया पुलिस का खर्च बढ़ गया बने चोरियां बढ़ गई डकेतियां बढ़ गई अत्याचार बढ़ गई अनाचार बढ़ गई तो GDP बढ़ गया तो क्या बड़ी बात है तो हमारे जो GDP के कैलकुलेशन है बड़े विचित रहे इसमें चोरी हो डकेती हो लूट मारी हो तो GDP बढ़ेगा लेकिन माताएं बहने घर में जो करती रहती है वो GDP में है यह नहीं कैलकुलेशन ही नहीं है बारस सरकार कोई कैलकुलेशन नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि कैलकुलेशन नहीं है किसी माने दाल की बढ़ी बना दी पाँच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आपका मन क्या कहता है बुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी, किसी ने पापड बना दी, किसी ने कुछ बना दी, किसी ने गोंद के लड़ू बना दी, किसी ने मावे का कुछ बना दी, तो GDP तो बड़ी रहा है, लेकिन हम calculate नहीं कर रहे हैं उसको, क्योंकि अंग्रेजों के यहां, महिलाओं का किया हुआ काम मह महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा और आज भी है ये कई देशों वो मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है क्यों वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते हैं हां यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है प्लैटो वो कहता है कि इस्त्रियों में आत्मा ही नही गया कि इस्तुरी कुछ भी करे तो कामी का नहीं तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गए सोचना विचारना बंद हो गया तो हमने भी वह माल लिया मैं अभी इसको बदलना चाहता हूं और मैं यह समझना चाहता हूं कि इस्तुरियां जो कर रही है वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है बस अंतर इतना है कि डॉक्टर को आफ फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे हैं हमारी दादी नानी फोकट में वो यह एडवाईज दे रही है धनिया खाओ जीरा खाओ और यह अजवाइन खाओ आपके पेट कभी भी आप करके देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में एसरिटी की तकलीफ हो आज से शुरू कर दो आप खाना खाया तो उसमें ध्यान रखो अजवाईन ज्यादा रहे दाल में सबजी में वग़र वगभर और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो खान खतम करते ही थोड़ी अजवाइन खालो अजवाइन ज्यादा तकलीफ ना कर दे उसका बैलेंस है काले नमक के साथ तो थोड़ा अजवाइन और काला नमक मिला के हर खाने के बाद खाके देख लो तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो तो आप जो कहो मैं हारने को तयार यह ग रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाइन अब तीसरी चीज पर आते हैं पित्त को सम रखने के लिए अजवाइन के बाद जो तीसरी चीज अपने रसोई में है वो है जीरा जीरा दो तरह का है एक सफेद और एक काला है ना काला जीरा सफेद से भी अच से कल कहा था जिस चीज का रंग जितना गहरा वो उतनी ही अच्छी भगवान की बनाई हुई मनुष्य की नहीं मनुष्य ने तो पेंट भी बना दिया है बहुत गहरे रंग का है भगवान की बनाई हुई हर चीज में यह नियम आप देखना कि भगवान की प्रकरती की बनाई जो चीज जितने गहरे रंकी है उसकी क्वालिटी उतनी ही अच्छी है तो जीरा दो है एक सफेद और एक काला काला जीरा सबसे अच्छा पित्त को खतम करने के लिए सम रखने के लिए तो आपके रसोई में एक हो गया घी, देशी गाय का पित्त को खतम करने दूसरा हो गया अजवाइन तीसरा हो गया जीरा और एक चीज हींग हींग तो आप सब समस्ते हैं न हींग हींग भी भगवान की बनाई हुई है आदमी ने नहीं बनाई हींग के पहाड़ होते हैं वैसे पत्थर के पहाड़ होते हैं वैसे हींग के पहाड़ होते हींग वहीं से आते हैं तो हींग है जीरा है अजवाइन है और देशी गाय का घी अब इसके नीचे आता है धनिया धनिया दो तरह का है एक सूखा और एक हरा जब तक हरा उपलब्द है आप खाईए जब नहीं नहीं है तो सूखा खाईये दोनों की क्वालिटी एक ही है कि सूख धनिये में कोई कमी नहीं आते हैं आपके मन में यह प्रश्ण ए ना हरा पत्य का धनिया में कुछ जादा होगा फोल्ग कि में बिल्कुल नहीं है दोनों में करने के लिए रसोई में 108 चीज़े हैं वो पूरी लिस्ट देखनी है तो वो किताब है आप ले लेना एक स्वदेशी चिकित्सा किताब हमने बनाई है और एक बनाई है गंबीर रोगों की चिकित्सा इसमें ये सूची है और थोड़ी सी अश्टांग हिरदयम के भागतीन में भाग दो में भी है थोड़ी थोड़ी है थोड़ा आगे बढ़ें कफ की सूची मैंने बताई आपको कफ में सबसे अच्छी चीज़ है गुड़ गुड़ के बाद दूसरे नंबर पर है शहद जैन है तो शहद मत खाईए ये मेरी भी विंती है आपको क्योंकि नहीं तो मै पाप का भागीदार बनूगा जो आप से कहूं कि शहद काओ और मुझे तो मोक्ष में जाना है तो पाप की गठरी क्यों ला दो तो आप जैन है तो बिलकुल शहद मत खाईए अजैन है मने जैन नहीं तो आप कोशिश करिए कम से कम खाएं ना खाएं तो और भी अच्छा क जब गुड़ ना रहें तब सोचें इसी तरह कफ को कम करने की और क्या चीज़ है अपने रसोई में कफ को कम करने की दूसरी जो सबसे अच्छी चीज़ बताई बागवट जी ने वो है सोट सोट का ही एक दूसरा रूप है अदरक अदरक से अच्छी है सोट कारण क्या है अदरक जब सूख जाता है तब ही सोट बनती है और अदरक का सूखने के बाद गुण बढ़ जाता है हाँ ताजा अदरक है ना उसका गुण जितना नहीं है सूखे हुए अदरक माने सोट का गुण लगभग सौ गुना बढ़ता है इसलिए सोट अदरक से हमेशा अच्छी है तो कफ खतम करने के लिए रसोई घर में एक हुग गया गुण दूसरी हो सोट सोट का ओबलिक अद पान, पान माने पान का पत्ता, जो आप पान का खाते है ना पान ये कफ दूर करने की सबसे उत्त्म औशदी लेकिन पान भी वही चक्कराएगा, कौन सा पान? जो गहरे रंग का, हर चीज़ में ये नियम है गहरे रंग का गहरे रंग का आप उसको कहो जी देशी पान, तो और भी अच्छा, ये पान कफ नाशक है, बहुत ही जबरजस्त चीज़ है ये, पान, और पान और सोट का बेस्ट कॉम्बिनेशन है, पान खा रहे हैं, तो सोट डालके खा सकते हैं, अदरक डालके खा सकते हैं, जेन हैं तो सोट खाई हैं, नहीं हैं तो अदरक खाई हैं, पा गुलकंद मने क्या है? गुलाग के फूल, उसकी पंकुडिया, उसका तो रस या उसका कुछ प्रिपरेशन, प्रॉसेस से. ये भी सबसे ज़्यादा कफ नाशक है. अब आप देखो, जो जो चीजें पान में पड़ रही हैं, वो सब कफ नाशक हैं. पान बनाने वाले सब बा शुख फिर उसके आगे मैं बता रहा हूं प्रायोरिटी से सबसे अच्छा कफ नाशक गुड फिर उसके नीचे फिर उसके नीचे अब सौफ के नीचे जिसका नंबर है वो है लॉंग लवंग कही है लॉंग कही है और ऐसे ये सूची बढ़ाते जाएं तो इसमें करीब सौ हैं जो कफ नाशक है हमारे रसोई में ठीक है अब आजाएए वात पर वात पर मैंने सबसे अच्छी चीज़ बता दी है तेल शुद्ध तेल शुद्ध तेल वात नाशक है और अब जो दूसरी बात में कहने जा रहा हूं इसको मैं संगशेप में उपसंगहार के रूप में कह रहा हूं कि जिन चीज़ों में भी पानी की मात्रा जादा हो वो सभी वात नाशक है जिसे दूद्ध आप जानते हैं दूद्ध में तो सबसे ज़्यादा पानी ही है ना दूद्ध को फाड़ के देख लो सॉलिड मिटीरियल तो थोड़ा ही निकलता है ना बाकी तो पान जादा है बागवट्टी जी ने सूत्र ऐसे लिखा है कि पानी युक्त चीज़ें जल युक्त चीज़ें सभी वात नाशक है तो दूद्ध हो गया दूद्ध के बाद दही दही में भी पानी ही है आप जानते हैं और चाच तो सबसे ज़्यादा पानी वाली है जूस जो आ मांटर का वगरा वगरा ये सब जूस वात नाशक है तो सब तरह के जूस दूद्ध दही चाच ये सब वात नाशक चीज़ें हमारे घरों में हैं अब आखरी चीज आखरी चीज बागवट्टी जी कहते हैं कि वात नाशक पित नाशक और कफ नाशक ऐसी चीज़ें दुनि कोई बात का नाश करेगा कोई पित्त का कोई कफ का लेकिन कोई ऐसी चीज़ें भी अपने रसोई में हैं जो तीनों को नाश कर सकते हैं उन में से नंबर एक है आवला आवला फिर दूसरा है हर्डे और तीसरा है बहेड़ा और तीनों मिलाके बनता है त्रिफला यह जो त्रिफला है ना बागबटजी इसकी इतनी बढ़ाई करते हैं इतनी प्रशंसा उन्हों ने लिखे है कि खाली त्रिफला पर ही उनके एक सो बीश से जादा सूत्र 120 से ज्यादा अकेले त्रिफला पर त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को ऐसे खाओ 120 से ज्यादा सूप रहे अकेले त्रिफला पर और वो ये कहते हैं कि ये जो त्रिफला है इसमें सबसे अच्छा फलावला फिर बहेड़ा फिर हर्डे ये सबसे दुनिया में अद्बुचीज है लेकिन इसकी मात्रा के बारे में उन्होंने जो कहा है वो ध्यान रखिए ज़्यादातर लोग त्रिफला इस्तेमाल करते हैं करिए बहुत अच्छा है लेकिन मात्रा ध्यान रखिए हम क्या करते हैं कि हर बहेड़ा आवला तीनों बरावर मात्रा में मिलाके त्रिफला बनाते हैं वो कहते हैं कि ये उतना उप्योगी नहीं है और हमने करके भी देखा वो कहते हैं कि त्रिफला सबसे अच्छा होता है एक दो तीन की अनुपात में पहला है हर हर्डे एक अनुपात दूसरा है बहेड़ा दो अनुपात और तीसरा है आवला तीन अनुपात अब इसको मात्रा में कहूं अगर त्रिफला बनाना है तो हर्डे लेना सौ ग्राम बहेड़ा लेना दो सो ग्राम और आवला लेना 300 ग्राम तो ये 100-200-300 ग्राम की मात्रा में आप जो त्रिफला चून तैयार करेंगे वो कहते हैं ये अद्बुत है वाद, पित, कफ, तीनों का नाश करता है तीनों का अब वाद, पित, कफ, तीनों से आप अगर ग्रसित है तो आप त्रिफला जरूर लीजिए कैसे लाएं त्रिफला लेने के दो नियम बताए उनोंने एक रात को और एक सबेरे सबेरे का नियम उनका ये है कि सबेरे सबेरे अगर त्रिफला खाएं तो गुड के साथ नहीं तो शहद के साथ गुड या शहद वैसे ही आप तरह कर लीजे जैन हैं तो गुड अजैन हैं तो शहद तो सवेरे का त्रिफला खाएं तो गुड या शहद के साथ रात का त्रिफला खाएं तो दूद के साथ या गरम पानी के साथ त्रिफला तो एक ही है ना सवेरे भी त्रिफला ही खा रहे है रात को भी लेकिन बागवट्टी जी कहते हैं असर अलग-अलग है दोनों के रात को जो आप त्रिफला खाएंगे दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये त्रिफला रेचक है रेचक शब दुनों ने इस्तेमाल रेचक माने पेट को साफ करने वाला बड़ी आथ की सफाई करने वाला शरीर के सब अंगों की सफाई करने वाला जाडू लगाने वाला जो व्यक्ती वो रेचक तो कहते हैं रात को अगर त्रिफला आप ले रहे हैं दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये रेचक है, माने ये एक ही काम सबसे ज़्यादा करेगा, कि आपकी कबजियत मिटा देगा, कितनी भी पुरानी कबजियत है मिटा देगा, 40 साल पुरानी भी मिटा देगा, रात को, और जो दिन को त्रिफला खाया सबेरे, गुड के साथ, तो वो कहते हैं ये पोशक है, एक शब्द है रेचक और एक है पोशक, पोशक माने शरीर को जो कुछ चाहिए, विटेमिन सी चाहिए, विटेमिन ए चाहिए, विटेमिन डी चाहिए, या विटेमिन के चाहिए, या कोई विटेमिन चाहिए, या हमें माइक्रो न्यूट्रेंट्स चाहिए शरीर को, केलश रखता चाहिए तो त्रिफला सवेरे खाना और शरीर में आप मानते हैं कि हमारी कबजियत ठीक करने के लिए तो त्रिफला रात को खाना दोनों समय के त्रिफले में बिलकुल अलग तरह के परिणाम आते हैं तो जो कहें हम तो स्वस्थ हैं जी तो सवेरे यी त्रिफला ठीक है? मात्रा ध्यान रखना एक, दो, तीन सम मात्रा का त्रिफला बहुत रेर केस में इस्तेमाल होता है एक या दो ही बीमारी हैं अभी मैंने एक जगे इस्तेमाल किया था एक वैग्यानिक हैं भावा अटोमिक रिसर्स सेंटर में काम करते हैं उनको एक बीमारी हुई रेडियेशन से रेडियेशन आप जानते हैं सभी अटोमिक सेंटर में तो उनका पूरा शरीर सड़ गया एक दम सड़ गया जगे जगे घाओ, जगे जगे और उसमें से खून निकलता मवाद निकलता, वो बिचारे इतने परिशान इतने हैरान कहां कहां जा जाके अमेरिका, कनाडा, सब जगे कुछ इलाज हुआ नहीं, कोई रिलीफ मिलाने कपड़ा भी नहीं पहन सकते ऐसी इस्तिती थी, हमेशा नंगे बदन रहते थे तो ऐसे ही किसी ने मुझे उनके बारे में बताया बंबई तो मैं अकसर जाता रहता हूँ कि राजी बाई, ये कैसे व्यक्ति हैं तो मैं उनको गया था मिलने और देखने तो मैंने देखा, सच में हालत बहुत खराब थी तब मैंने उनसे का कि आप बहुत परेशान हैं, हाँ बहुत परेशान हैं जवास अब काम लेके देख ली, कुछ उपयोग होता नहीं। मैंने का मैं होमियोपेथी दूँँ, उन्होंने का होमियोपेथी मैं नहीं लेना चाहता। तो मैं पूछा चलो आप फिर एक काम करो, त्रिफलाचुन खाओ, बस और कुछ मत करो। तो उनोंने त्रिफला चून शुरू किया, ये, मैंने विताए, एक, दो, तीन, शुरू किया, 3-4 महिने में रिज़ल बेहुत ठोड़ा आया, अधोड़ा आया, फिर मैंने का मातरा बदल के देखते हैं, पिर उनकी सम्मातरा की मैंने, बराबर जतनी मातरा आँवला, बराब अभी इस्ति ही ये है कि वो बिलकुल ठीक है एक सवा साल उनको हुआ त्रिफल्ण खाते कहते बिलकुल ठीक है और पहले से ज़्यादा प्रफुलित है पहले से ज़्यादा इनर्जेटिक है आप जानते हैं रेडियेशन का दुनिया में इलाज नहीं है ये उधारन मैंने जा एसे पर पेटेंट लेकर करूडों डालर कमाई होते हुद ये हमारे यहाँ प्रचंड मात्रा में हैं हर घर में हैं हर गाउं में हैं इसलिए हमें इसकी कीमत नहीं मालूम मैं आपसे फिर कहराऊ आपके सोचने का नजरिया बदल दीजे प्रकर्ती ने जो चीजें प्रचंड मात्रा में हमको दी है वो उतनी ही कीमती है वो प्रकर्ती के हमारे उपर क्रपा है जो हमारी जरूरत के हिसाब से दी है आवले का इतना उत्पादन इस देश में होता है आप जानते बहेडा इतना मिलता है हरडे इतना मिलता है और लगबग फोकट की इस्थिती में मिलता है अब पता नहीं कौन-कौन लोग उसी आवले को 200-200 रुपई किलो चवण प्राश बना के बेच लेते ये जो चवण प्राश है ना ये त्रिफला चून से कई-कई गुना नीचा है चवण प्राश पे जितना खर्चा कर रहे हैं उससे बहुत कम खर्चे में आप त्रिफला खाईए चवण प्राश से भी ज़्यादा असर है तो मेरी आपको आज के लिए ये आखरी सूत्र थी कि आप अपने जीवन में बात पित्तकफ तीनों को सम रखना चाते तो आवला, हरडे, बहेडा, हरडे, बहेडा, आवला इन तीनों का उप्योग करना सीख लीजे घर में हमेशा इसको डब्बे में बनाके पाउडर के रूप में रख लीजे अब आप कहेंगे इन तीनों को एक साथ खाएं आप अकेला आवला भी खा सकते हैं आवला तीनों दोश दूर करता है बात पित कफ हरडे तीनों दोश दूर करता है बात पित कफ और बहेडा तीनों दोश दूर करता है बात पित कफ इसलिए बागवट जी कहते हैं सर्वत्तम फल यही है आवला हरडे बहेडा दूसरे फलों से कई गुने ज़्यादा ताकतवर यही फल है आवला हरडे बहड़ा अब आपको आखरी एक छोटी सी बात कह दू कि आप में से किसी को भी यह तकलीफ है कि आपके शरीर में मेद बढ़ा हुआ है मेद माने मास बढ़ा हुआ है बहुत लोग परिशान है मोटापा मोटापा मेद माने कफ बढ़ा हुआ है सीधी सी बात तो आप त्रिफला खाईए कब खाना है आपको रात को नहीं खाना है सबेरे खाना है जिनको भी मास बढ़ा है शरीर पर मेद बढ़ा है उनको अगर छाटना है इसको कम करना है तो त्रिफला सबेरे खाना आवला सबेरे खाना आप त्रिफला नहीं खा सकते तो आवला ही खालीजे चार आवले तीन आवले रोज खालीजे आवले को मुरब्बा बना के खालीजे मुरब्बा को और आवले का अचार बना के खालीज जैसे भी है आवला खालीजे तीन से चार आवला जितना होता ये पेट में जाते रहे तो साल वर में आप देखोगे आप पहले से ज़्यादा स्लिम और ट्रिम हो जाएंगे और आवले के बारे में आज के जो वेग्यानिक कह रहे हैं आज के वो कहते हैं कि दुनिया का सबसे अच्छा एंटी ऑक्सिडेंटल फल कोई है तो वो यह है एंटी ऑक्सिडेंट माने जो ऑक्सिडेशन की क्रिया को कम करे और शरीर में हमेशा ऑक्सिडेशन चलता है ऑक्सिडेशन में उम्र कम होती है शरीर के हर अंग का च्छे होता है तो अगर उम्र बढ खाएं आवले के बारे में तो वो कुछ नहीं कहते हैं, वो कहते हैं साल वर खाओ, दो साल खाओ, रोज खाओ, कोई दिक खाओ, तो तीन महीने लगाता हैं खाने के बाद थोड़े दिन छोड़ देना, तीन महीने, तीन महीने नब्बे दिन खाके थोड़े दिन छोड़ देन माने 15-20 दिन छोड़ देना फिर अगले 3 महीने खा लेना फिर 15-20 दिन छोड़ देना फिर 3 महीने खा लेना क्यों खर लेना ऐसा वो कहते हैं कि ये छोड़ना जरूरी है बीच में नहीं तो शरीर को आदत लग जाती है और वो आपने अगर छोड़ा नहीं तो आपको कुछ दुश्परिणाम भी दे सकता है लगातार अगर त्रिफला खाया तो कई दिन ऐसा लगे का कमजोरी आ गई अगर बीच में छोड़ा नहीं तो छोड़ के खाना अब किसी व्यक्ति के लिए ये छोड़ने का समय है तीन महिने से थोड़ा पहले भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है इसलिए मैंने बीच का बताया तीन-तीन महिने करके छोड़ छोड़ के खाना अब आज के लिए सूत रित नहीं आगे प्रश्न जी मात्रा कितनी मात्रा मैं बता देता हूँ जिनको वजन कम करना है वजन कम करने के लिए त्रिफला या आवले का उपयोग करना है तो आवला तीन से चार और त्रिफला हमेशा बड़ा टी स्पून एक तो छोटी चम्मच होती है एक थोड़ी बड़ी चम्मच तो एक चम्मच हाँ गुड़ के साथ सुबह नहीं तो शह आवला लगबग एक चम्मच लेकिन छोटी चम्मच कैसे खाना है गुड़ के साथ कैसे मिलाएं आवले का चून आपके पास है थोड़ा गुड़ ले लो चून और गुड़ को ऐसे हाथ से मसल दो वो लड़ू जैसा हो जाएगा गुड़ उसको अपने में समा लेगा फिर ग तानी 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 आप ऐसा करिएगा यह प्रदीप भाई की दुकान पर चले जाएगा वो आपको शकल से दिखा देगे या कल यहां मंगवा के थोड़ा रख दीजे पहचान करने के लिए के हर क्या है बहड़ा क्या है आवला तो आप सब पहचाने जी हरड़ा को कड़का बहरा को तानी काई आमला को पाल निली काई आमला को पाल निली काई या निली काई सिधे कर दीजे यह तिनों है यह प्रदीप भाई ने एक सवाल पूछा है कि अगर हम वजन कम करने के लिए या मास कम करने के लिए खाना चाहते हैं तो दो बार खा सकते हैं बिलकुल नही एक ही बार के लिए नियम है सुभई ही सुभई आपके लिए सबसे अच्छा है जो बाजार में त्रिफला चुरन मिलता है वो खा सकते हैं मेरी आपको एक विंती है बाजार का त्रिफला चुरन लाने से अच्छा है बाजार से आवला लाना बहेडा लाना हरडे लाना कूट पीस के अपने घर में बनाना क्योंकि बजार में कई बार बहुत सारी चीज़ें हैं जो commercialize हो चुकी हैं और उनके असर अगर कम हुए तो आप बागवट को गाली देंगे इसलिए raw material लाके घर में तयार करना कूट पीस के जी आपने घुड की बहुत मार्कवर पूर्णता बताएं परन्तो diabetes patients क्या करें उसके लिए गुड़ आप diabetes में खाईए भरपेट आंवले के साथ खाईए त्रिफला के साथ खाईए कोई तकलीफ नहीं कोई तकलीफ नहीं है गुड़ खाने में डाइबिटिक लोग भी जूश में हैं फल में वह आपको शायद मालूम है या नहीं शक्कर जो है न शुगर कर इसके कई रूप है एक है glucose एक है सुरुक्रोज एक है फ्रक्ट्रोज तो यह जो फल वगर्श की शक्कर है यह फ्रक्ट्रोज फॉर्म की ज़्यादा होती है और यह आसानी से पूछे कोई भी फल खाने में तक्लीफ नहीं पशरते की त्रिफला खाते रहें थोड़ा त्रिफला लेते जिनको भी डाइबिटीज है वह भी कियोंकि डाइबिटीर मैंने कहा है वास्ट का रोग हैं तो तो आप लें पेट साफ करना हो कॉंस्टिपेशन दूर करना हो देखिए मैं अब थोड़ा बताई दूँ बवासीर अगर किसी को है ठीक करने के लिए त्रिफला लेना चाहते हैं तो रात को लें मूडव्याद पाइल्स जिसको का आप कहते हैं हेमरोइड वो जब भी ठीक कर पी दुद के साथ या गरब पानी के साथ और अगर आपको मास कम करना है कफ नाशक बीमारीयाँ कफ से जोड़ी हुई बीमारी तो सुबह भी क lagi काने के बाद लेंगे रात को और सभेरे लेंगे काने के पहले काने के ही नहीं नाश्टे के भी पहले चालीस मिनट नाश्टा करने से चालीस मिनट पहले जी आपने बताया कि त्रिफला एक दो तीन के अनुपात में बनावे हैं तो आपने जो मुंबी वाली बात करी तो मुंबी वाले बैसाब को पहले आपने एक दो तीन के अनुपात वाला ये त्रिफला दिया वो जब बराबर काम ने किया तो फिर आपने समकाल इन दिया वो विकुल ठीक होगे तो ये क्या प्रोसेस हुआ हाँ ये सवाल थोड़ा टेक्निकल है इसमें हुआ क्या कि जब आमले में हरडा बहेडा और आमले को एक दो तीन की अनुपात में हम रखते हैं तो आवला जादा है आप निश्यत रूप से देखें तीन मात्रा है आवला जादा है आवला माने विटेमिन सी का भंडार आवला माने ये आवला माने वो तो अब जब बीमारी उनको रेडियेशन की थी तो अल्रेडी उनके शरीर का विटेमिन सी बढ़ा हुआ है क्योंकि रेडियेशन से वो एक्स्ट्रा होता है तो हमने देखा आवला अगर मात्रा उनके साथ है तो वो काम नहीं कर पा रहा है इतना ज ये radiation जैसे गंभीर बीमारियों में, cancer जैसे गंभीर बीमारियों में, इस तरह का उपयोग होता है, आमला हरडे बहडे का बड़ाबर मात्रा में, लेकिन बाकी जो साधरन बीमारियां हैं, उनमें एक दो तीनी रहता है, क्योंकि आपको कई जगे calcium की ज़रूरत है, vitamin C की ज़र लातीन मात्रा में लो, तो वो बढ़े, तो बाकी चीज़ें कम हो, तो ये चक्कर है, ये थोड़ा टेक्निकल प्रोसेस है, आप लेकिन समझ जाएं, सरल भाशा में मैंने कोशिश की है बताने की, जी, जी, in 1992, I went to Rajasthan, I studied Jainism, I have been following, I was 120 kg, with top to bottom all diseases, today, I am standing without any disease, I am 66, I am following 100% Swamiji's, I don't take idli, chapati or sugar, particularly white sugar is nothing but carbon, nothing but carbon, carbon, charcoal कोई कायेगा, the same way, the refined oil, nothing but again carbon, asphalt, road के दालेगाना, थार, that is, So, what he said, I learnt it in Rajasthan, I was 127 kg, now I am just 49 or 50 kg, without any disease, from top to bottom, including lung cancer, and mouth cancer, I cured, without any medicine, only by food, the Swamiji's food. I have to thank Jainism, but when sorry state, kindly all Jains follow, not attending here, follow you, don't listen and forget it, all these things have to go into your heart, and eat healthy, live healthy, thank you. मेरे पास एक कागज में लिखा हुआ प्रशना आया है, छोले की दाल और दही साथ में खा सकते हैं, आप ये देखो, छोला द्विदल है क्या, है, तो नहीं, और खाना है तो तरीका मैंने बताया है, दही गरम करके, बगार लगा के, तो जो भी चीज द्विदल है, उसके स पासीर गरम होती है, तब ही खाएं, धन्यवाद,